बड़ी खबर आई राजवरी में हुए आतंकी हमले से जुड़ी राजवरी में सेना के काफिले पर हमला करने वाले आतंकियों की तलाश में बहुत बड़ा सर्च ओपरेशन जारी है सुरक्षा बल ने राजवरी और पुंच जलू के कई इलाकों की गेरेबंदी कर दी पर जाएंगे तूत्रू के हवाले से खबर है कि 21 दिसम्बर को हमला करने वाले सभी आतंकी पाकिस्तान की सेना के संपर्क में थे और उनकी तलाश में जारी अभियान को और तेस कर दिया गया 21 दिसंबर को सेना की गाडियों पर हमला करने के बाद भागे आतंकियों को पकड़ने के लिए लगाताट सर्च ओपरेशन चलाया जा रहा है ना सर्फ जमीन पर चप्पे चप्पे की तलाशी ली जा रही है बरकि सेना के हेलिकॉप्टरों के जरिये आसमान से भी उन्हें पकड़ने की मोहिम जारी है राज़ौरी और पुंच के कई इलाकों की घेरेबंदी कर दी गई है इस अभियान में स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप, स्पेशल फोर्स और सी आर पीफ के जवानों को भी लगाया गया है जमो कश्मीर पुलिस पी इन जिलों में बसे गने जंगलों को खेर कर आतंकियों की तलाश में जुटी है और इस बीच सेना प्रमुक मनोच पांडे हालात का जायजा लेने के लिए राज़ौरी के डेरा की गली इलाके में पहुँच गए खबर है कि इस दोरान आर्मी चीफ को सेना के ओपरेशन से जुड़ी तमाम जानकारियां दी गई इसी जगाप पर 21 दिसंबर को आतंकियों ने सेना की दो गाडियों पर हमला कर दिया था उस हमले में चार जवान शहीद हो गए थे जबकि तीन घायल हुए थे और आतंकियों ने 21 दिसंबर को यह हमला उस वक्त किया था जब सेना के जवान पुंच में सार्च ओपरेशन के लिए जा रहे थे राजवान के डेरा की गली इलाके में इस हमले को अंजाम देने के बाद सभी आतंकियों भाग गए थे और उन आतंकियों की तलाश में पिछले पांच दिन से ओपरेशन जारी है चार जवानों की शहादत का बदला लेने के लिए सुरक्षा बल के जवान राजवरी और पुंच में दिन रात जुटे हैं इससे पहले 21 दिसंबर को राजवरी में घात लगा कर बैठे आतंकियों ने सेना के काफिले पर हमला कर दिया था उस दिन आतंकियों ने सेना की दो गाड़ी उपर ताबड तोड़ गोलियां बरसाई थी जिससे सेना के जवान जवाबी कारवाई भी नहीं कर पाए थे आतंकियों का ये हमला राजवरी के थाना मंडी के डेरा की घली इलाके में हुआ था खबर है कि जिन दो गाड़ी उपर हमला किया गया था उनके जरिये जवानू को सुरन कोट से बफलियास ले जाया जा रहा था क्योंकि वहां सेना पहले से ही आतंकियों को पकड़ने के लिए शापे मारी कर रही थी और उसी मोहिम में शामिल होने के लिए सेना की दूसरी टीम को ले जाया जा रहा था बीच रास्ते में ही आतंकियों ने जवानू पर हमला कर दिया था और उस हमले में शहीद हुए जवानू का पूरे सम्मान के साथ अंतिल संसकार कर दिया गया राज़ोरी की घटना में योपी के कानपुर के रहने वाले जवान करन यादव भी शहीद हो गया और उनका पार्थिव शरीर जैसे ही कानपुर लाया गया बहां मातम पसर गया शहीद करण यादव के छोटे भाई तो सेना की गाड़ी के आगे ही रो रो कर जमीन पर गिर गये तुरंथ ही पुलिस और सेना के दूसरे जवानू ने उन्हें धांडस बन भाया इसके बाद शहीद करण यादव को सेना ने गाड़ ओफ ओनर दिया और फिर हजारून लोगों की मौजूदगी में उनका अंतिम संसकार हुआ इसी तरह उत्राखंड के शहीद जवान गौतम सिंग का भी पार्थिफ शरीर जब उत्राखंड के कोड़ द्वार लाया गया तो वहां का माहौल गमगीन हो गया सेकुन लोग उनकी अंतिम यात्रा में शामिल हुए इस दौरान लोगों ने लगातार नारे भी लगाए पार्थिफ शरीर विमान से गया लाया गया इसके बाद गया एरपोर्ट पर ही उन्हें भावगीनी श्रद्धान जली दी गया और इस भी जम्मू कश्मीर के बारा मुला में एक दिन पहले रिटाइड सेस्पी की हत्या पर जम्मू समेथ कई जलो में पाकिस्तान पर लोगों का गुस्सा भड़क गया इसकी एक तस्वीर जम्मू से भी सामने आई वहां शिफ सेना के कई कारिकरताओं ने पाकिस्तान का विरोध करते हुए जोरदार प्रदर्शन किया इस दोरान उन्होंने अपना गुस्सा जाहिर करने के लिए पाकिस्तान के जंडे में आग लगा दी इसके साथ ही प्रदर्शन कारियों ने आतंकियों की मदद करने वालों पर भी अपनी भडास निकाली बारा मुला के रहने वाले रिटायर्ड एसेसपी मोहमत शफी एक दिन पहले मस्जिद में नमाज पढ़ रहे थे तभी आतंकियों ने उन पर गोलियां चला दी जिससे उनकी मौत हो गई इस अत्याकांड को अंजाम देने वाले आतंकियों की तलाश में सेना पूरे बारा मुला में सर्च उपरेशन चला रही है